Hey guys good evening. So आप लोग सभी कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स देख रहे हो हम भी बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स आज का मौसम भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी धूप है यहाँ पर। आप लोगों के यहाँ सर्दी कैसी हुई? हमारे यहाँ तो थोड़ी सी कम हो गई, धूप वूप दो तीन दिन से काफ़ी अच्छी आ रही है। और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूँ, ये ब्लॉग है चार से पाँच बजे का, तो मैं अपनी चाय रेडी कर रही हूँ। तो और दिन मैं अलग तरीके से थोड़ा चाय बनाती और आज थोड़ा अलग तरीके से बना रही हूँ। तो मैं चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ मैं पहले कैसे बनाती हूँ और आप कैसे। तो फ्रेंड्स मैं पहले कैसे बनाती थी, पानी रख देती उसमें चाय पत्ती अदरक वगैरह सब शक्कर वक्कर डाल देती और गर्म होने के बाद मैं दूध डालती थी। और आजकल अब आजकल नहीं सॉरी आज मैंने ऐसा कर रही हूँ, दूध और पानी दोनों इकट्ठा मैंने गर्म करने के लिए रख दिया, उसमें चाय पत्ती और शक्कर मैंने ऐड कर दी। उसके बाद अदरक डाला है बहुत ही बाद में, मतलब अच्छे दूध गर्म होने के बाद। अगर साथ में डाल देते ना तो दूध फट जाता, मतलब चाय फट जाती, ख़राब हो जाती, इसलिए मैंने अदरक बाद में डाला है। तो अपना चाय बनने के लिए रखे है और आगे मैं ऊपर कपड़े उठाने के लिए, ये इतने सारे कपड़े मैंने मॉर्निंग में धोए थे और तबीयत सही नहीं है फिर भी मैंने धो दिए। और धूप जाने वाली है, आप लोग देख रहे हो अभी भी काफ़ी अच्छी धूप है चार से पाँच बजे की टाइम। तो ये कपड़े कुछ सूख गए हैं और कुछ बचे थे वो मैं अंदर रखे, मतलब डाले जा रही हूँ अरगनी पे। और जो सूखे सूखे हैं वो मैं नीचे ले जाऊंगी और जो गीले हैं वो मैं कल निकाल के अरगनी पे बाहर धूप में डाल दूँगी, तो यहीं ऊपर ही छोड़ जाऊंगी और जो सूखे कपड़े वो नीचे ले जाऊंगी। तो फ्रेंड्स मैं ऊपर भी चली गई, एक कड़री है, सरसों की कड़री, इसको सरसों की कड़री कहते हैं। तो ये सुखाने के लिए हमने डाल दी। अब इस सुखाने के बाद हम मतलब हम इसको डेली डालने आते हैं, काट के हमने डाल दी थी।
और
जैसे ही गर्मियाँ आती हैं वैसे ही हम इसको बनाना शुरू कर देंगे, इकट्ठी करके सुखा के हम रख लेते हैं। उसके बाद गर्मी आती है जब हम इसको बॉईल करके बनाते हैं तो बहुत टेस्टी लगती है, इतना इन दिनों में अच्छी नहीं लगती है, और गर्मियों के मौसम में बहुत अच्छी लगती है। तो ये हम सासू माँ को दे आए क्योंकि मैं अच्छे से रख नहीं पाती ना ध्यान से, बूढ़े बाड़े अच्छे से रख लेते हैं, तो उनने रख दी और मैं नीचे आ गई अपना। तो मेरा चाय बन रहा था इसलिए मैं नीचे जल्दी भाग आई। <laughs> मैंने सोचा मेरा चाय ना छिपक जाए कहीं, जल जाए ढंग का, इसलिए मैं जल्दी जल्दी दौड़ी चली आई। और मेरी चाय अभी तक रेडी नहीं हुई है क्योंकि मैं थोड़ा सा कड़क पीऊँगी, इसलिए अभी मैंने चाय को बंद नहीं, मतलब गैस को बंद नहीं किया है अभी। तो जब तक मैं आटा माड़े ले रही हूँ और पापा को जाना है खेतों पर, तो वो जाते हैं खेतों पर नाइट में, तो छः बजे तक वैसे निकल जाते हैं खाना आना खा के। तो आज मैं थोड़ा सा लेट होगी खाना बनाने में, वैसे मेरा पाँच बजे तक बन जाता है खाना, खाना और चाय दोनों ही साथ में बनता है। तो अभी साढ़े पाँच हो गए काम करते करते, और ये ब्लॉग चार बजे से स्टार्ट कर रही हूँ, तो साढ़े पाँच हो गए, अब छः बजने वाले हैं और मैं जल्दी जल्दी सब कुछ रेडी करे दे रही हूँ। और क्या है ये सब्ज़ी तो मेरा रखा हुआ था, इसलिए मैंने सोचा मैं आराम से मतलब हाल तुरंत से रोटी बन जाएँगी फटाफट से, इसलिए मैंने और लेट कर दिया। तो फ्रेंड्स, अब तो मुझे फटाफट से जल्दी जल्दी काम करना है तो मैं सब लोगों को चाय दे रही हूँ और चाय दे तो रही हूँ, लेकिन एक बात ध्यान से सुनिएगा, एक मेरी सासू माँ की खासियत क्या है, एक मंथ हो गया और हम लोगों को टूटे कप में चाय पिला रही हैं, बहुत बुरी बात है ये तो। इनके डाढ़ू में टूट गए हैं कपों के और मुझे तो भाई बहुत शर्मिंदा हो, शर्म लग रही है मतलब मुझे आप लोगों के सर, सामने चाय छानते में, क्योंकि मेरे कप टूट गए हैं, लेकिन जो ज़िंदगी जी रहे हैं वो हम आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अब शर्म आती है तो क्या करें, जो है वही हम रियल है वही शेयर करते हैं ना आप लोगों के साथ, तो इसमें क्या बुराई है। तो फ्रेंड्स, हम लोगों ने सबके लिए चाय छान दी और ससुर जी वगैरह सब टूटे कप में चाय पियेंगे, क्योंकि सासू माँ ने ठान लिया है कप नहीं आएँगे तो नहीं आएँगे, तो इसका मतलब सासू माँ ने सबका नानी याद दिला दी, भाई चाय कप नहीं आएँगे, बस ऐसे ही पियो ऐसे ही इनमें। लेकिन मैं गिलास में पीती हूँ, मैं नहीं पीती कप में, तो इन सबको दे रही, मुझे तो खुद शर्म आ रही थी कि मैं इनको कैसे दूँ कपों में। एक मंथ हो गया कम से कम कप नहीं आए कोई भी, टूटे कपों में ही चाय पीना पड़ रहा है। तो देखिएगा हमने फ्रेंड्स चाय आए सबको दे दी है और अपना काम करते हैं। तो फ्रेंड्स ब्लॉग पे बने रहिएगा और ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर भी कर दीजिएगा और हमको हमको कमेंट सेक्शन में बता दिया करो कि कैसे ब्लॉग बनाना है और और क्या। और हाँ, जो भी मुझे लाइक मतलब लाइक करता है ना मेरे वीडियो को, वो कमेंट भी करके मुझे बताया करो। मैं सम, मैं भी तो जानूँ कौन मेरे वीडियो को लाइक करता है, क्योंकि आप लोग कमेंट करोगे तो मुझे पता चलेगा ना, उसका भी रिप्लाई दूँगी। तो प्लीज़ फ्रेंड ज़रूर ज़रूर रिप्लाई मतलब कमेंट में रिप्लाई कमेंट किया करो, सभी लोग कमेंट ज़रूर किया करो, जो भी लाइक करता है ना मेरी वीडियो कमेंट ज़रूर किया करो प्लीज़। और ये देखिएगा हम चाय पीते जा रहे हैं और मैंने रख दिया है अपना तवा गरम करने के लिए। क्या है, मैं चाय पीती हूँ जब तक मेरा तवा गरम होता है। और मैंने कुछ ही देर पहले इस पे पराठा बनाया था, पराठा बनाया था बेटा के लिए, तो वो चिकना हो गया है। मैंने बस ऐसे ही धो लिया है, मैंने इसको मिट्टी से साफ़ नहीं किया है। हमारे यहाँ मिट्टी से तवे को साफ़ किया जाता है, या ईंट होती है ना घर बनाते उससे। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, हम रोटी बेले दे रहे हैं जल्दी जल्दी फटाफट से, और अपना सब्जी भी हम देख लेते हैं एक बार, और और चाय भी पी लेते हैं। चाय के साथ भाई काम करते जाओ, चाय पीते जाओ, बड़ा मज़ा आता है सर्दियों में। और बैठ के चाय तो हम पीते ही नहीं, बहुत ही कम पीते हैं। काम करते में हम चाय ज़्यादा पीते हैं क्योंकि सर्दियों का मौसम है। और चाय तो आजकल सभी पीते हैं बहुत ज़्यादा, मेरी तो बहुत ज़्यादा होता है, हो जाती है, डायबिटीज़ है फिर भी बहुत ज़्यादा। तो फ्रेंड्स मैं एक बार सब्ज़ी को गर्म कर लेती हूँ, क्या है गरम करके दाल रोटी दोनों खा ले खाएंगे हम लोग सब लोग। तो दाल रोटी हमारी बन रही है।
फ्रेंड्स, ये आ गया था हमारा डुग्गू बीच में और बोल रहा था, मम्मी, हम रोटियाँ बनाएँगे। तो जल गया होता ये, इस पर बहुत गुस्सा आता है, रोटियाँ भी नहीं बनाने देता है। तो ये भी रोटी बेलने लगा था। तो ये देख रहे देख रहे हो आप लोग कैसे पलटने में लगा है। बोल रहा, मम्मी, मैं इसी रोटी को खाऊँगा, मैंने बनाई है वो। और बहुत ज़्यादा मुँह चला रहा था। तो देखो भाइयों, मेरे बच्चे की रोटियाँ। तो भाई अभी से सीख रहा है डुग्गू, क्योंकि उसकी शादी हो जाएगी, उसकी वाइफ आ जाएगी ना तो हेल्प किया करेगा ना। सभी लोग अपनी अपनी वाइफ की हेल्प करते हैं, पर मेरे पतिदेव नहीं करते, सच बताऊँ तो। लेकिन हाँ बीमार हो जाते तब कर देते हैं, बस थोड़ा सा रोटियाँ बना देते हैं कभी कभी। हाँ तो ये देखिएगा, हम अपना किचन का काम ख़त्म करके आ गए अपना रूम में। तो हम लेकर आए हैं अपने लिए एक पराठा बना के और दो रोटियाँ और एक मिर्ची और दाल। दाल में घी डाल के और घी डाल के हमें अच्छी लगती है। बट एक बात भूल गए हम, एक चीज़ भूल गए, सॉरी, प्याज लाना भूल गए। तो प्याज हमें दाल के साथ बहुत पसंद है। तो ये देखिएगा, और ऊपर से हम लाए थे कपड़े, तो सारा काम हो गया हमारा, मतलब हो गया। और हमने खाना आना खा के खा लिया। हमें खाना आना खा के हमें लगी सर्दी, तो हमने स्वेटर पहन लिया। और स्वेटर पहन के हम ये कर रहे हैं कपड़े खरी, और भी सोफे पे कपड़े रखे हुए हैं, लेकिन इतना करने के बाद हम वो कपड़े करेंगे। थोड़े थोड़े करते हैं तो आसान होता है, और एकदम इकट्ठे रख लेते हैं तो माइंड बहुत ही अजीब हो जाता है, फिर मन नहीं लगता कुछ भी काम करने में। तो ये फ्रेंड्स हमारे हुए कपड़े घरी, और हम इसको रख के आते हैं अपना। और ये देखिएगा, हाँ ये हमारा पानी का हीटर लगा हुआ है। तो एक बाल्टी हमने ख़त्म कर दिया, दो बाल्टी गर्म पानी रखा है, एक हमने लगा दिया, एक हमने ख़त्म कर चुका। और ये देखिएगा टूटे फूटे कप पड़े हुए हैं, बर्तन पड़े हुए हैं। और ये सब्जी ला के रख दी है पापा ने। और अब हम इसको सुबह ही रखेंगे, डलिया में अभी नहीं रख रहे, साफ़ करके डलिया। तो फ्रेंड्स हमने गैस चूल्हा सब बंद कर दिया और बल्ब भी ऑफ़ कर देते हैं। और गैस तो बड़ी ध्यान रखना पड़ता है गैस का, कहीं खुली ना रह जाए गैस। तो ये देखिएगा हमने सब कुछ देख लिया, ये नाइट हो गया और नाइट में हम आ गए अपने रूम में। तो ये देखिएगा।